Hello friends, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब मस्त बिंदास एंड झक्कास होंगे, जैसे मैं रहती हूँ ऑलवेज मस्त बिंदास और एकदम झक्कास। तो आज मैं अपने बालों पे आ, अपने हेयर पे मैं oil apply करने वाली हूँ फ्रेंड्स। मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि मैं जो ऑयल बना रही हूँ तो उसको मैं अपने हेयर पे जब भी अप्लाई करूँगी तो मैं एक ब्लॉग बनाऊँगी। मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था, तो वो प्रॉमिस आज मैं अभी पूरा कर रही हूँ। मैं बना रही, मतलब सॉरी, बना तो मैंने पहले ही लिया था, इसका ब्लॉग भी मैंने बनाया है ऑयल बनाते हुए मैंने आप लोगों को दिखाया। मैंने नारियल का तेल भी बनाया कि मैं उसमें क्या-क्या ऐड करके नारियल का तेल बनाती हूँ। एंड देन उसके बाद मैंने एक मस्टर्ड ऑयल भी बनाया, उसमें मैंने क्या-क्या ऐड किया मैंने आपको वो चीज़ें भी दिखाई हैं, ठीक है। तो अभी मैं अप्लाई करने वाली हूँ अपने हेयर पे ऑयल। मेरे को नींद आ रही है फ्रेंड्स, क्योंकि रात बहुत हो चुकी है, बट मैं ये जो hair oil है वो मैं रात में ही अप्लाई करती हूँ अपने बालों में, चाहे भले ही कितना ही लेट क्यों ना हो जाए। तो मैं रात में oil apply करती हूँ, देन मॉर्निंग में उसको वॉश कर देती हूँ जब मैं नहाती हूँ, तो बाल मेरे हेल्दी रहते हैं। तो मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि आज मैं जो अप्लाई करने वाली हूँ, तो जो मैंने आ, coconut oil बनाया था, नारियल का तेल जो मैंने बनाया था, आज मैं अपने बालों पे वो अप्लाई करने वाली हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, नारियल का तेल जो होता है फ्रेंड्स वो एकदम पारदर्शी होता है। मतलब अगर आप उसकी बॉटल को कांच के ग्लास में, सॉरी कांच के ग्लास में अगर आप नारियल का तेल डाल दोगे तो आ, मतलब पूरा पानी जैसा साफ दिखता है। अभी मैंने इसमें बहुत सारी चीज़ें मिलाई हुई हैं तो कलर इसका चेंज हो गया है, सी। हम्म। तो अभी मैं ये अपने बालों पे अप्लाई करने वाली हूँ। ये coconut oil जो मैंने बनाया था, इसमें मैंने मिलाया था फ्रेंड्स आंवला एंड जो मेरे बालों को करेगा हेल्दी, ब्लैक एंड लंबे <laughs> बहुत सारे। और दूसरी चीज़ जो मैंने मिलाई थी, इसमें मैंने मिलाया था मेथी। जी हाँ, मैंने आ, अपने coconut oil में आ, मेथी भी मिलाई हुई है, जो बालों को करेगा कंडीशनिंग। जी हाँ, और hair growth भी होती है उससे। आ, आपको मैं बता दूं, मेरे हेयर बहुत ज़्यादा फॉल होते थे, तो यही सब कर कर के मैंने अपने हेयर हेल्दी किए हैं, नहीं तो मुझे बहुत दिक्कत होती। और तीसरी चीज़ जो मैंने इसमें ऐड करी थी, फ्रेंड्स, इसमें मैंने सिर्फ आंवला और मेथी दाना ही डाला था और कुछ नहीं डाला था। मैंने सिर्फ दो ही चीज़ें इसमें ऐड की थी, और वो मेथी दाना और आंवला मैंने पहले से सुखा के रखा था, उसको फिर बाद में मैंने ग्राइंडर में चला के और इसमें मैंने ऐड किया था। मुझे नींद आ रही है बहुत ज़्यादा <laughs> क्योंकि ना, नाइट हो चुकी है ना, और थक भी जाती हूँ यार पूरा दिन भागा दौड़ी लाइफ में, मतलब क्या ही बोले। Yahoo, this is a my home made oil. टटड़ा। इसको मैं ऐसे अप्लाई करूँगी फ्रेंड्स। मैं आप लोगों को दिखाना चाहती थी कि मैं ऑयल कैसे अप्लाई करती हूँ अपने हेयर पे, तो मैंने तो अपने हाथ पे ही ले लिया। आप एक कटोरी में निकाल लो, छोटी सी कटोरी में, और उसमें से फिर बढ़िया ऐसे ऐसे करके पूरे हेयर पे आप अप्लाई करो, दोनों हाथ में ऑयल लेके। खुशबू भी बहुत शानदार आ रही है यार, खुशबू बहुत बढ़िया है इसकी। आप ऐसे करके ऐसे ऐसे करके अपने बालों पे oil apply कर सकते हो। ये देखो जैसे मैं कर रही हूँ, पूरे बालों पे ऑयल अच्छे से लग जाता है और अच्छा रहता है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने अपने हेयर पे ऐसे ऐसे करके, आप थोड़ा ऑयल और ले लो कम लगे तो, और ऐसे ऑयल लेके आप ऐसे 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 अप्लाई करो अपने हेयर पे। ऐसे ऐसे करना है आपको। और नींद भी बहुत प्यारी आती है अगर आप नाइट में ये hair oil लगा लो ना, तो बहुत प्यारी नींद आती है। फ्रेंड्स आज मैंने थ्रेड करवाई है, उसने पतली कर दी यार मेरी थ्रेड, देखो तो सही कितनी मोटी मोटी थी ना। उसने थ्रेड बनाई पार्लर वाली ने, तो मेरी थ्रेड ही पतली कर दी उसने। मुझे मोटी मोटी थ्रेड अच्छी लगती है, बट उसने पतली कर दी। क्या कर सकते हैं, वो तो अपने से बनाते बनेगा नहीं, उसके लिए तो पार्लर जाना पड़ता है। तो ये देखिए मैं अपने आ, सर पे ऐसे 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 करके मालिश कर रही हूँ ऑयल लगाने के बाद। अभी ऑयल मुझे सूखा सूखा लग रहा है, थोड़ा और ले लूँगी ऑयल। ये देखिए, ठीक है। तो इसको मैं फिर से ऐसे ऐसे करके अपने बालों पे अप्लाई कर रही हूँ। और मैं यहाँ पे यहाँ पे फ्रेंड्स जो ये पॉइंट होता है ना, यहाँ पे आप स्लोली स्लोली ऐसे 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 करो ना, ऑयल ले लो और ऐसे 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 करो तो आपका जो आ, मतलब hair है वो बहुत ही अच्छा हो जाता है और नींद भी बहुत अच्छी आती है, मस्त नींद आती है, प्यारी नींद आती है। ये देखिए फ्रेंड्स, उहू, मज़ा आ रहा है मेरे को तो बहुत। ये देखिए ऐसे ऐसे करके अपने बालों पे बढ़िया से आपको hair में oil apply करना है। ये देखिए मेरा ऑयल जो बनाया मैंने, टटड़ा। अब कुछ भी कहो, अपने हाथों से बनाई हुई चीज़ों का ना अलग ही मज़ा होता है। उसको लगाना, उसको मतलब फील करना कि अरे मैंने ये चीज़ बनाई और कितना फ़ायदा किया, वाह। तो ऐसे ऐसे ये देखिए फ्रेंड्स, ऐसे ऐसे करके ऐसे ऑयल लेके ना अगर हम ऐसे करते हैं तो जो ऑयल होता है वो अच्छे से मिक्स हो जाता है आपके बालों की जड़ों में, क्योंकि मेन तो हमें वहीं पहुंचाना है ना। तो ये ऑयल को हमको लगाना है बालों की जड़ों में। ये देखिए, तो मैंने बालों की जड़ों में ये लगा दिया ऑयल। ये देखिए फ्रेंड्स, ये अब यूँ करके, यूँ बढ़िया ऐसे ऐसे करके मस्त एकदम सही से काम कर लूँगी मैं तो। ऐसे ऐसे बढ़िया से ऐसे करके hair massage, head massage, hair massage, yes, वाह। मुझे तो लगता है ऐसे में बैठ जाऊँ और मेरे बालों में कोई तेल डाले और ऐसे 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 कर दे मैं, और मैं सो जाऊँ मस्त, इतनी गहरी नींद में सो जाऊँ ना कि कुछ पूछो ही मत। मस्त नींद आए मेरे को, बहुत प्यारी नींद आए, मज़ा ही आ जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, मैंने आपको दिखाया, मैंने आपको बताया कि hair oil जो है वो कैसे अप्लाई करना है अपने बालों पे, जैसे मैंने ये किया है। आप अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं। ये नारियल वाला तेल जो मैंने फर्स्ट डे बनाया था, इसका ब्लॉग भी बनाई हूँ, तो आप मेरे ब्लॉग को देखिएगा, Mahek ND के नाम से है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप लोग मेरे ब्लॉग को ज़रूर से देखिएगा। ये ऑयल में के क्या-क्या फ़ायदे हैं, इसमें मैंने क्या-क्या ऐड किया हुआ है, ये सारी चीज़ें मैंने बताई हुई हैं ऑलरेडी। तो आप लोग मेरे ब्लॉग में जाके मैं देखिएगा मेरे चैनल पे जाके, ठीक है, सर्च करिएगा Mahek ND के नाम से यूट्यूब पे, तो मेरा चैनल ओपन हो जाएगा। और फिर आप उसमें जाके ये जो नारियल का तेल मैंने बनाया है, मैंने इसमें जो जो ऐड किया है वो सब मैंने उसमें बताया हुआ है और उसके फ़ायदे क्या क्या हैं ये भी मैंने बताया हुआ है। बट उस दिन मैंने बोला था कि मैं अप्लाई करते टाइम आप लोगों को दिखाऊंगी, तो इसके लिए मैं ये आपको दिखा रही हूँ अप्लाई करते टाइम। ये मैंने अप्लाई कर लिया अपने बालों पे oil. ये देखिए आपको खुद समझ में आ रहा होगा, ये देखिए ऐसे हो गए बाल अभी तो, नहीं तो धुले रहते हैं बाल, एकदम अलग-अलग दिखते हैं ना। तो अभी मस्त ऑयल लग चुका है और मुझे नींद भी आ रही है बहुत प्यारी, क्योंकि मैंने ऑयल डाल लिया बाल में और थकी तो थी ही, क्योंकि काम करना पड़ता है, है ना, घर का भी काम, वहाँ का भी, ऑफिस का भी काम, काम ही काम है, आराम कब करेंगे यार, पता नहीं। <laughs> सारा सारा दिन हम काम करेंगे, आराम कब करेंगे। <laughs> पता नहीं हम आराम कब करेंगे। <laughs> तो मैंने अपने हेयर को ऐसे बांध दिया है फ्रेंड्स, क्योंकि हेयर ओपन करके नहीं सोना चाहिए। आ, ये बहुत सारे लोग ऐसा, बुज़ुर्ग लोग, मेरी दादी लोग बोलती थी कि हेयर ओपन करके नहीं सोना चाहिए, तो मैं हेयर पूरा ऐसे बांध के वैसे चुटैया बना के नहीं सोती हूँ, बट मैं अपने हेयर को ऐसे करके सो जाती हूँ, मुझे अच्छा लगता करता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैंने ये आप लोगों को बता दिया कि हम अपने बालों पे ये ऑयल कैसे अप्लाई करते हैं। <laughs> तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे कल एक नई जानकारी के साथ, एक नए ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय। <laughs> अब हम जा रहे हैं सोने का, ऐसे कि फ्रेंड्स रात बहुत हो चुकी है यार, अब हमको आ रही है नींद, हम नहीं जग सकते अब और। <laughs> अब हम अगर और जगे तो हमारी हालत टाइट हो जाएगी बहुत ज़्यादा।